हेलो दोस्तों, आज हमने एक डीसी मोटर में एक Synchronous motor को प्लास्टिक सॉफ्ट की मदद से आपस में जोड़कर Synchronous motor का कनेक्शन मल्टीमीटर से कर दिया। फिर डीसी मोटर को 12 वोल्ट के एडॉप्टर से जैसे ही पावर दिया, Synchronous motor से हमें लगभग 300 वोल्ट मिले। मोटर का पावर चेक करने के लिए हमने एक टेस्टर को Synchronous motor के वायर में टच करके देखा। हमारे टेस्टर का इंडिकेटर ग्लो करने लगा। अब हमने एक 10 वॉट के बल्ब को Synchronous motor के साथ जोड़ दिया। हमारा बल्ब भी आसानी से जलने लगा। दोस्तों, क्या आप जानते हैं एक Synchronous motor हमें झटका मार सकता है या नहीं? कमेंट में हमें जरूर बताएं।